क्यों देखना चाहती हैं ऑडियंस फिर से नवाजुद्दीन सिद्दीकी को? bajrangi bhaijaan में मुन्नी के लिए कितनी लड़कियों ने दिया था ऑडिशन? bajrangi bhaijaan के डायरेक्टर कबीर खान ने अब इसका सीक्वल पवन पुत्र हनुमान बनाने का सोचा है। bajrangi bhaijaan के मेकर्स ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनके ऊपर सात केस हुए थे। ये केस किसी और से नहीं बल्कि फिल्म से ही रिलेटेड थे। जब कोई फिल्म आती है तो हमें उसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। बस वही कुछ नेगेटिव रिस्पॉन्स थे जिसकी वजह से मेकर्स को ये सब सहना पड़ा था। मेकर्स ने बताया था कि फिल्म के नाम को लेकर कुछ लोगों को ऑफेंसिव और बुरा लग गया था, जिसकी वजह से उनके खिलाफ कुछ केस फाइल कर दिए गए थे। इस केस में कुछ लोगों ने ये डिमांड किया था कि इस फिल्म का नाम चेंज किया जाए, लेकिन एमपी के हाई कोर्ट ने इसको इनकार कर दिया। उन्हें इस नाम में कुछ गलत नहीं लगा था। नवाजुद्दीन सिद्दीकी का नाम तो हर कोई जानता है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने फिल्म bajrangi bhaijaan में भी एक सपोर्टिंग रोल किया था, जिसके बाद ऑडियंस तो इनकी फैन ही हो गई थी। इस फिल्म में इन्होंने एक रिपोर्टर का रोल किया था और ये बताया था कि कैसे मीडिया ने ज़रूरत पड़ने पर बजरंगी की मदद की। इस फिल्म के बाद नवाजुद्दीन सिद्दीकी को काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता हासिल हुई थी और अब जब से ऑडियंस ने bajrangi bhaijaan 2 के बारे में सुना है, तब से वो लोग काफ़ी एक्साइटेड हैं ये जानने के लिए कि क्या इस बार भी नवाजुद्दीन सिद्दीकी हमें किसी रोल में दिख सकते हैं। इस बात को लेकर ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि सलमान और नवाजुद्दीन का दिखना फिल्म में पक्का है। अब वो रोल क्या होगा ये कह पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अभी तक फिल्म की स्क्रिप्ट भी तैयार नहीं हुई है। bajrangi bhaijaan का मेन हेडलाइन था मुन्नी, जिसका रोल एक छोटी सी बच्ची को करना था। कबीर खान ने बताया था कि इस रोल के लिए उन्हें 5000 से ज़्यादा लड़कियों के ऑडिशन लेने पड़े थे, जिसमें न सिर्फ इंडिया बल्कि अफगानिस्तान और भी कई देशों की लड़कियां का ऑडिशन लिया गया था। लेकिन इतने ऑडिशंस के बाद उन्होंने हर्षाली मल्होत्रा को चुना। इस फिल्म में उस बच्ची को ऐसा एक्ट करना था जिसमें वो ना सुन सके और ना ही कुछ बोल सके। कबीर खान ने कहा कि हर्षाली ने काफ़ी अच्छा ऑडिशन दिया और उन्होंने तुरंत ही उसको सिलेक्ट कर लिया। आपको बता दें कि हर्षाली फिल्म रिलीज के टाइम सिर्फ सात साल की थी और इतनी कम उम्र में उन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। हर्षाली वैसे तो रियल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा टॉकेटिव हैं, तो अब आप सब ये सोच ही सकते हैं कि उनके लिए ये रोल करना कितना डिफ़िकल्ट रहा होगा, लेकिन उन्होंने ये रोल बखूबी निभाया। इन्होंने एक्टिंग की दुनिया में बहुत पहले कदम रखा था। जब ये 21 मंथ्स की थी तब से इन्होंने काम करना शुरू कर दिया था। इन्होंने फिल्मों के अलावा भी कई टीवी शोज़ में काम किया है, जैसे जोधा अकबर कबूल है, लौट आओ त्रिशा। अब हम उम्मीद करते हैं कि ये ऐसे ही और भी फिल्म्स करें और इन्हें काफ़ी सफलता भी मिले। ऐसे ही चटपटी और अनसुनी कहानियाँ हम आप तक जल्द ही पहुंचाएंगे। आपके इस मूवी के ऊपर क्या व्यूज़ हैं ये हमें कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, जाते जाते इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो और नए कंटेंट के साथ, तब तक जुड़े रहिए मेरे साथ।